सो, आज के crypto अपडेट में आप लोगों का स्वागत है। और पहली बार अगर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन आइकन पे क्लिक कर ले ताकि आपको हमेशा crypto के लेटेस्ट अपडेट से वाकिफ रहे, क्योंकि ट्रेडिंग करते हैं तो उससे पहले आपको crypto के न्यूज़ के बारे में भी जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और न्यूज़ पसंद आए तो एक काम कर दीजिएगा लाइक। तो फर्स्ट यहाँ पे जो अपडेट निकल के आ रहा है बहुत ही अच्छा न्यूज़ है, सुनने में लगेगा, बाकी कहाँ तक सच्चाई है अभी एक्सप्लेन करते हैं। तो यहाँ पे Bank of America approve bitcoin future trading for same client. मतलब दोस्तों यहाँ पे क्या है, Bank of America अप्रूव कर दिया है बिटकॉइन फ्यूचर ट्रेडिंग के लिए, और यहाँ पे बट कुछ क्लाइंट के लिए अप्रूव किया है। और ये न्यूज़ आ रहा है सोर्स से पता चल रहा है, मतलब अभी Bank of America के तरफ से ऐसा कोई लेटर नहीं आया है, मतलब प्रूफ के तौर पे कोई ऐसा लेटर नहीं आया है कि मतलब अप्रूव कर दिया। बट यहाँ पे एक सोर्स के तहत ये न्यूज़ निकल के आ रहा है किसी सोर्स के हवाले से, जो कि कॉइन डीएस के आर्टिकल पे देखने को मिल रहा है। तो एक तरह से अगर देखा जाए, अगर कुछ ऐसा हो रहा है तो मतलब बिटकॉइन में या crypto मार्केट में एक अच्छा मोमेंट देखने को मिलेगा आगे चल के, मतलब बहुत जल्दी। वैसे भी देखा जाए अगर ऐसा न्यूज़ है तो बहुत जल्द ही जब न्यूज़ सभी लोग को पता चलेगा इस न्यूज़ के बारे में तो ऑटोमेटिक मार्केट ग्रोथ करेगा। इसलिए आप लोग से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मार्केट को ग्रोथ करवाना चाहते हैं तो इस न्यूज़ को जरूर फैलाएं, मतलब एक शेयर जरूर कर दें ताकि इस न्यूज़ के बारे में सभी लोग को पता है। और जैसे आप लोग जानते हैं कि crypto मार्केट हुआ है, थोड़ा सा भी माहौल बन गया, कुछ भी ना हो, सिर्फ माहौल बन जाएगा, मार्केट अप हो जाता है। और ऐसे सब न्यूज़ से तो और जल्दी अप होता है। तो अगर आप अप करवाना चाहते हैं तो एक अनुदान जरूर करें, शेयर कर दे और लाइक कमेंट भी करें। देन यहाँ पे हम अब सेकेंड अपडेट के बारे में बात करेंगे। तो एक बहुत ही अच्छा अपडेट है, ये भी बहुत ही कमाल का अपडेट है। One inch foundation launches three million dollar grant program of DeFi developer. मतलब यहाँ पे क्या है दोस्तों कि डिफाई जो डेवलपर है, अगर वन इंच के फाउंडेशन पे काम करता है, वन इंच फाउंडेशन पे डेवलप करता है अपना प्रोजेक्ट डिफाई, तो उसको यहाँ पे वन इंच के तरफ से तीन मिलियन डॉलर्स एज ए सहायता के रूप में दिया जाएगा। तो यहाँ पे एक अच्छा मोमेंट है, क्योंकि सबसे पहले डिफाई डेवलपर्स को यहाँ पे हेल्प मिल जाएगा कि उसे अगर वन इंच के प्लेटफॉर्म पे डेवलप करता है अपना डिफाई, तो यहाँ पे उसे तीन मिलियन डॉलर का सपोर्ट मिलेगा वन इंच की तरफ से। प्लस में अगर DeFi developers one inch foundation पे वर्क करता है तो एक तरह से क्या होगा कि वन इंच का जो प्लेटफॉर्म होगा स्ट्रॉन्ग होगा और इससे वन इंच आसमान छुएगा। ऑल अबाउट देखा जाए तो वन इंच होल्डर्स के लिए एक अच्छी खबर है। ओके, देन यहाँ पे हम बात करेंगे जो थर्ड अपडेट है पेपाल के तरफ से बहुत अच्छा अपडेट है। पेपाल के तरफ से जो कि पहले एक न्यूज आया था जहाँ पे मैक्सिमम आप बीस हज़ार डॉलर्स का ही ट्रांजेक्शन कर सकते थे। मतलब आप पेपाल के थ्रू crypto में इन्वेस्ट आप करते हैं तो मात्र आप बीस हज़ार तक ही उससे लेन देन कर सकते हैं, वो भी सिर्फ यूके यूजर्स के लिए, इंडियन के लिए नहीं है। बट यहाँ पे उसे बढ़ा के कर दिया है एक लाख, मतलब अब आप एक लाख के ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, एक लाख डॉलर। आप ये नहीं बोलिए आईएनआर में एक लाख डॉलर के बात कर रहा हूँ, एक लाख डॉलर तक आप मतलब परचेज कर सकते हैं। लिमिट बढ़ा दिया है जो कि बिटकॉइन एंड किसी भी कॉइन में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो पेपाल के थ्रू मैक्सिमम आप एक लाख डॉलर तक का ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो ये भी एक बहुत अच्छा अपडेट देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे जो फोर्थ अपडेट है बहुत ही कमाल का अपडेट है, क्योंकि दोस्तों आज ऑलमोस्ट गुड न्यूज ही देखने को मिल रहा है। DeFi on bitcoin, Jack Dorsey से Square new division will be make it happen. मतलब यहाँ पे क्या है कि Square CEO Jack Dorsey has been revealed the Square build a new division will be the focus build decentralized finance DeFi service that until Bitcoin network। मतलब डिफाई सर्विस को बिटकॉइन नेटवर्क पे रन करने के लिए सोच रहा है। इसका जो जिम्मेदारी दिया है कि इसे रन कौन करेगा, ऑपरेट कौन करेगा, तो माइक ब्रोक करके है उसे दिया है। और ये ऑलरेडी बेसिस का ये मतलब को फाउंडर रह चुका है। तो एक तरह से देखा जाए दोस्तों तो मतलब crypto के लेके अच्छा ही वाइब्स आ रहा है और सभी लोग कुछ ना कुछ नया प्लेटफॉर्म, नया डेवलपमेंट, नए तरीके लॉन्च कर रहा है, कोई बिटकॉइन के लेके, कोई वन इंच के लेके, तो अच्छा ही वाइब्स है। इस बात पे एक लाइक बनता है। अब यहीं पे हम बात करेंगे जो कि आपका फिफ्थ अपडेट है। फिफ्थ अपडेट भी बहुत ही अच्छा है। Tencent city want to accept property tax payment in bitcoin. मतलब दोस्तों एक सिटी है टेंसेंस, वो बिटकॉइन के थ्रू टैक्स लेगा, मतलब जो कि प्रॉपर्टी टैक्स होता है वो बिटकॉइन के थ्रू एक्सेप्ट करेगा। जैसे कि मतलब ज़मीन सब आप जो लिखवाते हैं, अगर हिंदी में आपको नॉर्मल वे में समझाऊं, जो प्रॉपर्टी जो ज़मीन सब आप लिखवाते हैं तो वहाँ पे आपको पेमेंट करना पड़ता है, तो उस पेमेंट को टेक्सास सिटी जो है बिटकॉइन के रूप में एक्सेप्ट करेगा, मतलब बिटकॉइन के जरिए एक्सेप्ट करेगा, चाहे कोई भी करेंसी हो, मतलब crypto के जरिए एक्सेप्ट करेगा। तो एक तरह से बहुत अच्छा न्यूज है कि थोड़ा सा बढ़ावा दिया जा रहा है इधर से। एंड ऐसे ऐसे छोटे छोटे न्यूज़ से ही मार्केट ग्रोथ करेगा, क्योंकि जो हाल है मार्केट के, ऐसा ही सब न्यूज आएगा तभी धीरे धीरे ग्रोथ करेगा, बूंद बूंद ही घड़ा बढ़ता है, समझ गए ना। तो इस बात पे भी एक लाइक बनता है। एंड यहीं पे हम बात करेंगे जो सिक्स अपडेट है, Japan to reportedly take action to security crypto globally. मतलब दोस्तों यहाँ पे क्या है कि जापान के तरफ से एक मतलब ढांचा तैयार किया जा रहा है, फ्रेमवर्क बनाया जा रहा है और वहाँ पे मतलब एक लाइक देखा जाए तो एक बंदा को हायर किया जा रहा है और उसे क्या है कि वो पहले देखेगा, रिसर्च करेगा पूरा crypto मार्केट को, आखिर ये कहाँ तक सत्य है, इसको रेगुलेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। देखिए हम हिंदी लैंग्वेज धीरे आपको इजी वे में समझा रहा हूँ, इंग्लिश में बहुत कुछ लिखा हुआ है, उतना नहीं जानना, शॉर्ट में आप लोग समझे न्यूज़ के जो मेन मुद्दा है, मेन मोटिव है, इसके बारे में आप लोग समझे। तो यहाँ पे यही है कि जापान की तरफ से crypto मार्केट को छानबीन किया जा रहा है कि आखिर मतलब कोई इसमें कमी नहीं है, आगे चल के अगर हम रेगुलेट करते हैं तो कुछ प्रॉब्लम्स नहीं होगा। तो देन उसी के लिए अभी एक्शन लिया गया है कि सबसे पहले मतलब एक रिपोर्ट तैयार किया जाएगा, उस अनुसार से जापान भी कदम उठा सकता है इसे रेगुलेट करने में। ओके, तो देखा जा रहा तो अच्छा ही कर रहा है जापान भी कि आखिर पहले तो कोई भी चीज़ आप लेते हैं, कोई भी सामान लेते हैं, सबसे पहले उसका छानबीन करते हैं। कुछ भी लाइक आप मोबाइल ले रहे हैं तो सबसे पहले उसका अंदर का पार्ट देखते हैं, लाइक क्या उसका फीचर्स है, कितना रैम एंड ऑल, आपको लगता है बिल्कुल सही है, कैमरा झकास है, देन जाकर परचेज करते हैं। तो अगर कोई भी रेगुलेट करने के लिए सोच रहा है अपने कंट्री में तो वो तो पहले छानबीन करेगा ही। तो आपका क्या कहना है, कमेंट करें, ठीक। देन यहाँ पे हम बात करेंगे जो सेवन्थ अपडेट है, जो चाइना की तरफ से चाइना सेंट्रल बैंक से crypto give impact to the creation of the CBDC। मतलब दोस्तों यहाँ पे क्या है कि चाइना के तरफ से भी मतलब एक सीबीडीसी क्रिएशन के लिए क्या आ रहा, मीन्स चाइना भी अब सोच है कि अपना एक खुद का करेंसी लॉन्च करे। देख रहे हैं कि सभी कंट्री अपना अपना खुद का करेंसी लॉन्च कर रहा है, तो चाइना भी अब आगे बढ़ रहा है अपना खुद का करेंसी लॉन्च करने के लिए, जहाँ पे working paper release English by the People Bank of China city crypto currency as impact context as a digital अंग। मतलब दोस्तों यहाँ पे क्या है कि बोला जा रहा है कि अभी जो crypto का मार्केट है डिजिटल अंग की तरह है, मतलब एक नौजवान की तरह है, अभी बिखर रहा है। ऐसे यही मौका है कि हम भी कदम रख दें। तो एक तरह से ये भी बहुत ही अच्छा न्यूज़ निकल के आ रहा है, मतलब आज बहुत ही अच्छा न्यूज़ है देखने को मिल रहा है। यहीं पे जो एट अपडेट है इसके बारे में बात करेंगे। एक छोटा सा बैड न्यूज़ है, बस ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। Binance stop stock token sales effect immediately, मतलब दोस्तों बाइनेंस के प्लेटफॉर्म पे जो स्टॉक टोकन्स है उससे अब रोक दिया गया है। आप अब स्टॉक टोकन्स में मतलब ट्रेडिंग नहीं कर सकते, इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हैं। और जो लोग पहले से कर रखा है तो आप लोग को एक टाइम दिया गया है, और जो टाइम है यहाँ पे बता दूँ आप लोग को, थोड़ा सा होल्ड कर ले। हाँ, और जो टाइम दिया गया आपका 14 अक्टूबर 2021 तक, मतलब लास्ट जो टाइम है, अगर आप लोग स्टॉक टोकन्स में इन्वेस्टमेंट करके रखे हैं बाइनेंस के थ्रू, तो 14 अक्टूबर 2021 से पहले आपको उसे यूएसडी में, यूएसडी में, बीयूएसडी में जैसे कन्वर्ट करना हो आप उसे सेल कर ले। मीन्स आप वहाँ से चौदह से पहले आप उसे सेल कर ले। अगर आप नहीं करते हैं तो आपका बर्बाद हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे बात करेंगे आखिर ऐसा क्यों किया गया है, मतलब बाइनेंस की तरफ से ऐसा कदम क्यों उठाया गया है। बता दोस्तों कि इमीडिएटली कदम उठाया गया है और इसका कोई रीज़न नहीं बताया है, लेकिन मैं अपने व्यू से आपको रीज़न बता रहा हूँ कि आप देख रहे हैं इधर कंटिन्यू जो भी मैं crypto अपडेट लेकर आ रहा हूँ वहाँ पे बाइनेंस का एक बैड ही अपडेट आ रहा है, जहाँ पे आज इस कंट्री ने इस पेमेंट को स्टॉप कर दिया, आज इस कंट्री ने पेमेंट को स्टॉप कर दिया बाइनेंस के थ्रू। तो हमेशा दिन ब दिन बाइनेंस को क्रैक डाउन ही कर रहा है। तो इन सबको ही देखते हुए स्टॉक टोकन्स को अभी मतलब स्टॉप कर दिया है। तो क्योंकि उधर से ही न्यूज आ रहा है यूके की तरफ से जब, और आपका इटली की तरफ से क्लियर जैक्सन भी पेमेंट रोक दिया है। तो इन सबको देखते हुए दोस्तों, क्योंकि अभी बाइनेंस की तरफ से ऐसा क्लियर नहीं कहा गया है कि आखिर क्या रीजन है, बट ऐसा कदम उठाया गया है। इसलिए आप लोग अगर स्टॉक टोकन्स में इन्वेस्ट करके रखे हैं तो जाके आप लोग चौदह अक्टूबर से पहले सेल कर ले। ओके, तो दोस्तों आज के लिए यही आठ अपडेट था। I hope कि आप लोग को न्यूज पसंद आया हो, और ऐसे ही अगर आपको अपडेट चाहिए, न्यूज़ चाहिए तो मेक श्योर कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे अभी तक, और नहीं किए तो कर लिए, और नोटिफिकेशन आइकन को क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट करें, तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। साथ में आप लोग Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप लोग डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हैं अपना स्टार्टअप ऑफिशियल, वहाँ भी आपको अपडेट कर दूंगा। Then मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट crypto news के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।